हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome to the channel, जहां पे आपको मिलेंगे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और ऑटो अपडेट्स। तो आज मैं लेके आया हूं आपके लिए इंडिया की सबसे Value for Money hatchback का रिव्यू, जिसका नाम है मारुति सुजुकी baleno। और ये जो मॉडल है ना, ये बेस मॉडल है और इस गाड़ी के अंदर इतने सारे फीचर आते हैं कि और कोई कंपनी अपनी गाड़ी में दे ही नहीं सकती है। इस गाड़ी का जो प्राइस है वो है छः लाख साठ हज़ार रुपये बेस मॉडल। आप यहाँ पे हेलोजन Projector Headlamps देख सकते हैं। हाँ दोस्तों, साढ़े छः लाख रुपये में सुजुकी ने Projector Headlamps हमको प्रोवाइड किए हैं। सामने की आप ग्रिल देख सकते हैं, दिखने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। गाड़ी के टायर्स की तरफ देखते हैं तो आपको यहाँ पे आई फिफ्टीन के स्टील व्हील्स देखने को मिलते हैं, जो कि एलॉय से कम नहीं लगते हैं। तो काफ़ी अच्छा एक फीचर है जो मारुति सुजुकी ने हमको प्रोवाइड किया है। अगर इसकी एक्सटीरियर मिरर के बारे में बात करें तो ये मैनुअली एडजस्टेबल है, ब्लैकड आउट है। टॉप मॉडल्स में आपको बॉडी कलर के देखने को मिलते हैं। दोस्तों, इस गाड़ी के अंदर कंपनी फिटेड एसेसरीज भी लगी हुई हैं, जैसे कि chrome door handle, side beading जो कि क्रोम की है। 170 एम एम इस गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है। गाड़ी के मॉडल्स का बात करें तो गाड़ी के अंदर Sigma, Delta, Zeta और Alpha आता है। ये जो वेरिएंट देख रहे हैं छह लाख साठ हज़ार रुपये का, ये है Sigma बेस वेरिएंट। Petrol और CNG में ये गाड़ी आती है। ऊपर की तरफ आप इसका एंटीना देख सकते हैं। गाड़ी के प्राइस रेंज की बात की जाए तो गाड़ी स्टार्ट होती है छह लाख साठ हज़ार रुपये से, जाती है नौ लाख नब्बे हज़ार रुपये तक। और ये आप देख रहे हैं इस गाड़ी की बैक प्रोफाइल का लुक। बैक में भी आपको क्रोम की हाईलाइट्स देखने को मिल जाएंगी, जो कि एक एसेसरी का पार्ट है। इस तरफ देखें तो आपको यहाँ पे baleno की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपकी सुजुकी की ब्रांडिंग दी गई है। और ये है इसका फुल बैक साइड का लुक। रिफ्लेक्टर्स भी आपको देखने को मिलते हैं, पीछे की तरफ आपका हुक भी है। और यहाँ पे आप टेल लाइट्स को देखेंगे तो ये एलईडी टेल लाइट्स है। बेस मॉडल और टॉप मॉडल दोनों में ही आपको सेम हेडलाइट्स देखने को मिलती है। तो चलिए दोस्तों, इस गाड़ी का बूट ओपन करके देखते हैं। तो हमने गाड़ी को अनलॉक कर दिया है की से, और आप आराम से इसके बूट को ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको 318 लीटर्स का बूट स्पेस देखने को मिलता है, जिसमें आप दो से तीन सूटकेस ले जा सकते हैं। पर इस गाड़ी की जो बूट स्पेस है उसकी डेप्थ काफ़ी ज़्यादा है, तो आपको सामान उतारने और चढ़ाने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। यहाँ से आप देख सकते हैं गाड़ी का स्पेयर व्हील। तो ये तो हो गई बूट की बात, और चलते हैं अब बाहर की तरफ। अब यहाँ पे आपको बूट नीचे करने के लिए भी एक होल्डर देखने को मिलता है, जिससे आप आराम से इसका बूट को बंद कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो गाड़ी है ये Petrol CNG दोनों में अवेलेबल है। तो यहाँ पे आपको 37 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। अब हम बात करते हैं baleno के मेन पार्ट के बारे में, जो कि है इसका इंजन, जिसकी वजह से ये गाड़ी सबसे ज़्यादा इंडिया में सेल होती है। इस गाड़ी के अंदर आपको 1.2 लीटर का के सीरीज का Petrol engine देखने को मिलता है, जो कि है 4 सिलेंडर का। 88 bhp of power and 113 newton metres of torque. 5 speed manual automatic transmission में गाड़ी आती है। CNG के अंदर आपको Manual ट्रांसमिशन ही देखने को मिलेगा। Petrol में इस गाड़ी का जो एवरेज है वो है 22 kmpl का, और CNG के अंदर आपको 30 किलोमीटर्स पर किलोग्राम का एवरेज देखने को मिल जाता है। तो यही इसकी सबसे बड़ी यूएसपी है कि इस गाड़ी का जो एवरेज है बहुत अच्छा है। और आजकल के टाइम पे जब Petrol के प्राइसेस इतने ज़्यादा हो गए हैं तो baleno लेना एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। दोस्तों, बात करते हैं गाड़ी के इंटीरियर के बारे में। तो यहाँ पे आपको सॉफ्ट टच मटेरियल्स का अच्छा खासा यूज़ देखने को मिल जाएगा। ब्लैक कलर के आपके डोर हैंडल्स दिए गए हैं, चारों ही पावर विंडोज़ हैं यहाँ पे।
इनफैक्ट आपको रियर सीट्स में हेडरेस्ट भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक बेस मॉडल के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। अब बैठते हैं गाड़ी के अंदर, बात करते हैं इसके कंफर्ट की, इसके लेग रूम की। तो यहाँ से हम आ चुके हैं इसकी रियर सीट पे। आगे वाली सीट काफ़ी ज़्यादा आगे है, लेकिन तब भी मैं आपको बता देता हूँ बहुत अच्छा इस गाड़ी का लेग रूम है। अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है, बॉटल होल्डर का स्पेस दिया गया है और यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का सॉकेट देखने को मिलता है और थोड़ा स्टोरेज स्पेस भी दिया गया है दोस्तों। यहाँ पे सीट्स की जो क्वालिटी है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। साथ में आपको जो सीट्स हैं पूरी फ्लैट है, तो तीन लोगों को बैठने में दिक्कत नहीं आएगी। और यहाँ पे नीचे जो फ्लोर है वो भी फ्लैट है, तो बीच वाले को बैठने में दिक्कत नहीं आएगी। दो हेडरेस्ट दिए गए हैं, यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल्स देखने को मिलते हैं और यहाँ पे आपको हेलोजन लाइट्स देखने को मिलती हैं। तो गाड़ी के अंदर साढ़े छः लाख रुपए के हिसाब से काफ़ी अच्छा कंफर्ट है रियर सीट में। तो ये बात तो हो गई इसके रियर सीट की। अब बात करते हैं इसकी फ्रंट सीट्स की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस गाड़ी का फ्रंट डैशबोर्ड का लुक। तो चलिए आगे चल के देखते हैं क्या क्या फीचर्स हमको फ्रंट में देखने को मिलते हैं। यहाँ से हम करते हैं गाड़ी को अनलॉक। इस तरफ भी आपको सॉफ्ट टच मिडल्स का यूज़ देखने को मिल जाएगा, जो कि है ब्लू कलर के अंदर थोड़े से। यहाँ सब देख सकते हैं कॉन्ट्रास्ट में हल्का सा ब्लू कलर है। चारों पावर विंडोज हैं, लॉक एंड अनलॉक का फीचर दिया गया है। साथ में सीट्स के हम बात करें तो यहाँ से आप इसकी सीट्स को एडजस्ट कर सकते हैं। ड्राइवर साइड के फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है electronic stability program, idle start and stop और ये है आपका हेडलाइट हाइट एडजस्ट। यहाँ पे आपके एसी वेंट्स है, काफ़ी अच्छा एक फिनिश दिया गया है। यहाँ भी आपका सिल्वर कलर में फिनिश है। यहाँ से आप इसके बूट को और फ्यूल टैंक को ओपन कर सकते हैं। तो चलिए अंदर बैठ के देखते हैं और जानते हैं क्या क्या फीचर्स हैं baleno के अंदर। तो यहाँ से आप की से इस गाड़ी को स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एम I D display देखने को मिलता है। एक तरफ आपका आरपीएम मीटर है और दूसरी तरफ आपका स्पीडोमीटर है और इससे आप गाड़ी के इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, आप जो भी लेना चाहें, जैसे कि एवरेज रेंज, और इस तरफ से आप किलोमीटर्स वगैरह का इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं गाड़ी के अंदर। टाइम और टेम्परेचर डिस्प्ले भी इसके एमआईडी में हो जाता है दोस्तों। और यह है गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील जो कि टिल्ट फंक्शन के साथ आता है। राइट हैंड साइड पे आपके दिए गए हैं लाइट के कंट्रोल्स और लेफ्ट हैंड साइड पे अगर आप देखेंगे तो आपको वाइपर के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। और ये है आपकी एक्स्ट्रा एसेसरी जो कि है एक टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम जो कि अलग से लगा हुआ है गाड़ी के अंदर। बेस मॉडल के अंदर यहाँ पे ब्लैंक आता है, कुछ भी नहीं आता है। आप अपने हिसाब से कोई भी म्यूजिक सिस्टम को इंस्टॉल करा सकते हैं। नीचे की तरफ अगर आप आएँ तो यहाँ पे आपको दो एसी वेंट्स देखने को मिलते हैं। बीच में है आपकी हज़ार्ड लाइट्स जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे आपको थोड़ी सिल्वर की फिनिश देखने को मिल जाती है जो कि ग्लॉसी है। और सबसे अच्छा फीचर इस गाड़ी का ये है कि बेस मॉडल के अंदर आपको Automatic AC देखने को मिलता है। हाँ दोस्तों, जो गाड़ी है दस दस लाख रुपए में नहीं दे पाती, वो साढ़े छः लाख रुपए में मारुति सुजुकी हमको प्रोवाइड करती है, जो कि है Automatic AC. यहाँ भी आपको 12 वोल्ट का सॉकेट है, दो कप होल्डर का स्पेस दिया गया है, यहाँ भी आपकी काफ़ी अच्छी फिनिश दी गई है। और ये आपका 5 स्पीड का manual transmission gear box, reverse parking sensors के साथ ये गाड़ी आती है।
यहाँ से आप गाड़ी का हैंड ब्रेक देख सकते हैं। इस तरफ आप अपना सामान कुछ रख सकते हैं थोड़ा सा। ग्लोव बॉक्स में बात करें तो काफ़ी अच्छी स्पेस है ग्लोव बॉक्स के अंदर भी। गाड़ी की फ्रंट सीट्स की हम बात की जाए, गाड़ी की फ्रंट सीट्स की जो कुशनिंग है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है। और अगर इस तरफ से मैं आपको कुशनिंग दिखाऊं तो साइड्स में आपको एक अच्छा सॉफ्ट कुशन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप सनवाइजर्स को देख सकते हैं गाड़ी के, डे एंड नाइट IRVM यहाँ पे आपको देखने को मिलता है और ये है आपका ड्राइवर साइड का सनवाइजर। दोस्तों ये सारी बातें तो हो गई गाड़ी के फीचर्स के बारे में, इंटीरियर एक्सटीरियर के बारे में। अब चलते हैं बाहर बात करते हैं इस गाड़ी की सेफ्टी के बारे में। तो यहाँ पे आपको डुअल एयरबैग्स देखने को मिलते हैं, electronic stability program with hill hold assist देखने को मिलता है, reverse parking sensors, seat belt with pretensioners and force limiters, high speed alert system और साथ में ब्रेक असिस्ट। गाड़ी के अंदर सात कलर आते हैं जो आपकी स्क्रीन पे मेंशन हो जाएंगे। दोस्तों इस गाड़ी के जो मेन कंपेटिटर्स हैं वो हैं टाटा अल्ट्रोज, टोयोटा ग्लांजा और हुंडई आई ट्वेंटी। गाड़ी के प्राइस की हम बात करें तो गाड़ी का प्राइस स्टार्ट होता है छः लाख साठ हज़ार रुपये से, जाता है नौ लाख नब्बे हज़ार रुपये तक। अगर दोस्तों आप एक ऐसी गाड़ी लेना चाहते हैं जिस गाड़ी का एवरेज काफ़ी अच्छा हो, डिसेंट फीचर्स हो और कम प्राइस में हो, तो baleno का बेस मॉडल आपके लिए सबसे बेस्ट चॉइस रहेगा। तो कैसे आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में बताइए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ना कहीं मत जाइएगा ऐसी अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए।